स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। 7 जनवरी 2023 को डीआरडीओ के एग्जामिनेशन दो शिफ्ट में हुए। पहली शिफ्ट के एग्जामिनेशन कैंसिल रहे। क्या क्या क्वेश्चन कहाँ से पूछे गए, किन टॉपिक्स से ज़्यादा क्वेश्चन आए, आज हम आपके लिए लेकर यहाँ पर हाजिर हैं। तो यहाँ पे टॉपिक्स भी डिस्कस करेंगे, साथ ही कुछ जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है उनके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, छः और सात तारीख में बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं, इवन कुछ क्वेश्चंस भी ऐसे हैं जो रिपीट हुए हैं, तो आपके काफ़ी काम आ सकते हैं। एंड एक ट्रिक भी आपको बताएंगे जिसको कि अगर आप सरसरी निगाह से एक बार देख कर जाएंगे तो हो सकता है आपको 10 से 15 20 क्वेश्चंस तक वहां से भी आसानी से मिल सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वो भी आपके लिए होने वाला है। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। आइए बिना किसी देरी के आगे स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए जिनमें हम आपको आंसर के अलावा भी कुछ चीज़ें बता रहे हैं। जैसे एक पूछा गया, वसा में कौन विटामिन घुलनशील होता है। विटामिन से रिलेटेड ही था, स्टूडेंट इसको क्लियरली बोल नहीं पाया उतना। तो यहाँ पे vitamin A, vitamin D, vitamin A and K, इतने विटामिन जो हैं वसा में, फैट में सॉल्युबल होते हैं, घुलनशील होते हैं। तो इसमें से अगर कोई भी आपको ऑप्शन में मिलता है तो आप इसको लगा सकते हैं। साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए। जैसा हमने आपसे कहा था, कुछ क्वेश्चंस इतने बेसिक होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते ऐसे क्वेश्चन डीआरडीओ में आएंगे। चालीस परसेंट बेसिक क्वेश्चन ही होते हैं, चालीस परसेंट मॉडरेट होते हैं, बीस परसेंट क्वेश्चन ही हार्ड पूछे जाते हैं। फादर ऑफ कंप्यूटर रटा होता है सभी के मुंह पे, चार्ल्स बेबेज यहाँ पे फादर ऑफ कंप्यूटर कहे जाते हैं, कंप्यूटर के जनक। एक क्वेश्चन पूछा गया, full form of CPU, CPU का फुल फॉर्म क्या है, तो क्या होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। सीपीयू क्या क्या कंस, आ, मतलब कंसिस्ट करता है, कई बार पूछा जाता है। तो इसमें control unit plus ALU arithmetic logic unit भी होती है। ऐसे क्वेश्चंस भी आपसे कई बार पुटअप हो सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक पूछा गया, नीति आयोग से क्वेश्चन आया, नीति आयोग के सीईओ कौन है, तो वो हैं आपके परमेश्वरन अय्यर जी। डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है, समीर वी कामत, ये हैं आपके डीआरडीओ के अध्यक्ष। ये भी एक क्वेश्चन पुटअप हुआ यहाँ पे। एक क्वेश्चन आपका आया, हाल ही में नेता दीनानाथ अवार्ड किसे दिया गया, तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को दीनानाथ अवार्ड जो है वो दिया गया था। एक और क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे, अनुच्छेद 32 किससे संबंधित है। ये भी क्वेश्चन उतना क्लियर नहीं कह पाया कैंडिडेट, बट यहाँ पे हम आपको बता दें अनुच्छेद 32 ये पूछा गया था किस भाग में है, संविधान के किस भाग में है, तो वह है आपके भाग थ्री में, जो भाग थर्ड है आपका उसमें अनुच्छेद 32 है। एंड इसको हमारे बाबा साहब अंबेडकर जी ने ये भी कहा था कि ये संविधान की आत्मा है, फंडामेंटल राइट से रिलेटेड ये आपका आर्टिकल है यहाँ पे जो 32 है। तो इसको संविधान से हर दिन एक दो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। जैसे इससे पहले आपका पूछा गया था महाभियोग किससे लाया जा सकता है, उसका आर्टिकल का डिस्कशन था। यहाँ पे देखेंगे फिर से संविधान से क्वेश्चन पुटअप हुआ है। तो एक बार आप लोग आर्टिकल्स एंड जो उसके भाग हैं उनको आप ज़रूर एक बार पढ़ लीजिएगा। एक आया, इसरो का गठन कब हुआ था, तो इसरो का गठन हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया। लखनऊ से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, तो बेगम हजरत महल ने लखनऊ से अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उसका नेतृत्व किया था।
एक और क्वेश्चन पूछा गया, भारत का क्षेत्रफल कितना है, तो ये इन टर्म्स ऑफ विश्व का पूछा गया था, तो विश्व का 2.4% है भारत का क्षेत्रफल, टोटल 3.287 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर ऐसा कह सकते हैं, बट ये पूछा नहीं गया था, आप लोग इसको गूगल एक बार कर लीजिएगा। एक क्वेश्चन पूछा गया जो हम यहाँ पे लिखना भूल गए, अभी भी कैंडिडेट का एक मैसेज आया था, डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई थी? तो डब्ल्यूटीओ की स्थापना हुई थी 1 जनवरी 1995 को। कब हुई थी? 1 जनवरी 1995 को हुई थी। इसका फुल फॉर्म आप सभी को पता है डब्ल्यूटीओ का, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इसके फाउंडर कौन थे, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, बट जनरली नहीं पूछा जाता है। बट इसके जो प्रथम महानिदेशक थे वो थे आपके पीटर सदरलैंड, ठीक है। कौन थे? पीटर सदरलैंड। 1 जनवरी 1995 है, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। विश्व व्यापार संगठन इसे कहा जाता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछा गया, बिजली परियोजना 2022 का लक्ष्य क्या है, तो वो है 175 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा संस्थापित करना। ठोस कोण का मात्रक पूछा गया, तो ठोस कोण का जो मात्रक क्या होता है, स्टेरेडियन होता है। एंड अगर हम यहाँ पे 4 पाई स्टेरेडियन रख देते हैं तो वो हमारा क्या हो जाता है, एक फुल आपका स्फेयर हो जाता है। यहाँ सर्कल नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे, स्फेयर कहेंगे, ठीक है। तो ये भी आ सकता है आपका कि एक जो फुल स्फेयर होता है उसके एंगल कितने होते हैं, 4 पाई स्टेरेडियन हम यहाँ पे कह सकते हैं। एक कंप्लीट क्या बन जाएगा आपका, स्फेयर बन जाएगा। एक और क्वेश्चन, अब टॉपिक्स यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया आपका, लेड एसिड बैटरी में क्या यूज होता है, तो एच टू एस ओ फोर आपका यूज होता है लेड एसिड बैटरी में। एंड आप क्वेश्चंस की बात करें तो अगर आपका फिटर, टर्नर या मशीनिस्ट ट्रेड है इन सब में, तो सबसे ज़्यादा आपके जो क्वेश्चन पूछे गए ड्रिलिंग से पूछे गए हैं। इसके अलावा सेफ्टी से भी क्वेश्चन आपके पुटअप हुए हैं, अच्छे खासे क्वेश्चंस पुटअप हुए हैं। जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं लाइक जो गेजेज होती हैं, जो कैलिपर होते हैं, जो आपके वर्नियर कैलिपर हो गए, वर्नियर हाइट गेज हो गया, माइक्रोमीटर हो गया, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी टेक्निकल में बहुत बेसिक पूछे गए। इतना हम आपको कह सकते हैं, अगर आपका टेक्निकल, आप चाहे जिस ट्रेड से हैं, टेक्निकल को अगर आप थोड़ा सा एक सरसरी निगाह से भी रिवाइज करके जाएंगे तो जिस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। क्वेश्चंस 40% से ज़्यादा क्वेश्चन बहुत ही बेसिक लेवल के पूछे जा रहे हैं। इसके अलावा आपके जो वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस यानी स्पेशली जो मैथ के क्वेश्चंस थे वो भी 19-20 क्वेश्चन यहाँ पूछ लिए गए थे, मतलब तीनों सिर्फ मिला के हम बात कर रहे हैं। इंजीनियरिंग ड्राइंग से भी कई सारे प्रश्न उठे थे यहाँ पे, सेफ्टी के भी क्वेश्चंस बहुत सारे पूछे गए। और सबसे इंपॉर्टेंट जो कुछ कैंडिडेट से बात करके पता चली, जो निमी और भारत स्किल का पीडीएफ है जिससे आपने अपने आईटीआई एग्जामिनेशन की अभी तैयारी की थी, ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो हुए थे, उससे ढेर सारे क्वेश्चंस पुटअप हो रहे हैं। बहुत सारे बेसिक क्वेश्चन वहीं से पुटअप हो रहे हैं, गेज से रिलेटेड, जैसे आपके रिंगिंग गेज हो गए, आपके गियर से रिलेटेड क्वेश्चंस हो गए, आपके ड्रिलिंग से रिलेटेड हो गए, ड्रिल बिट से रिलेटेड हो गए, ठीक है, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चन वहाँ पे बहुत सारे पूछे जा रहे हैं। जैसे इलेक्ट्रीशियन में अगर हम बात करें तो ट्रांसफार्मर एक ऐसा टॉपिक है जिससे बहुत सारा क्वेश्चन पूछा गया। इसके बाद आपका डीसी मोटर और जनरेटर से क्वेश्चन पूछा गया, पोल शू से रिलेटेड, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चन आया था। तो ये सारे क्वेश्चन भी आपके वहाँ पे पूछे गए हैं, ठीक, इसलिए हमने लिख दिया था ड्रिलिंग से रिलेटेड। और रीजनिंग में अगर हमने बात की तो ब्लड रिलेशन से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस थे, मिसिंग जो नंबर होते हैं वो फाइंड करना, अल्फ़ाबेट से रिलेटेड जो क्वेश्चंस थे वो भी यहाँ पे पूछे गए थे।
तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करेंगे, जो निमी भारत स्किल का पीडीएफ है उनके क्वेश्चंस को आप एक बार ज़रूर रिवाइज कर लीजिए। एंड आप सभी के आसानी के लिए डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे अलग अलग ट्रेड का हमने निमी भारत स्किल का जो है लिंक दे दिया है ट्रेड का, आप वहां से जाके एक बार सरसरी निगाह से वीडियो को भी वन एक्स या टू एक्स स्पीड पे आप जैसे आपको सुटेबल हो आप चाहें तो देख सकते हैं। देखने का आपको फ़ायदा ये मिलेगा कि एक क्वेश्चन के साथ हो सकता है हम आप समझाते हुए दो तीन क्वेश्चन के भी और आंसर आपको वहाँ से बना के दिखा देंगे किस तरह से और इससे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो चैनल की अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, यहाँ पे आप देखेंगे जैसे आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे आपको यहाँ पे अलग अलग ट्रेड थ्योरी की वीडियोस दिख जाएंगी। एंड इसमें हमने कभी मेंशन नहीं किया कि डीआरडीओ के क्वेश्चंस हैं, लेकिन आपके ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चंस हैं। तो ये बहुत सारे carpenter theory, ICTSM, wireman, machinist, mechanic tractor, ठीक है, इसके अलावा ड्राफ्टमैन मैकेनिकल है आपका, मशीनिस्ट ग्राइंडर है, ठीक। इस तरह से आप देखेंगे वेल्डर, प्लम्बर, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, ठीक है, आरएसी, टर्नर, डीजल मैकेनिक, इन सब के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो इससे क्या बेनिफिट होगा आपका कि आपकी थ्योरी एक बार रिवाइज हो जाएगी और क्वेश्चंस वहाँ से पुटअप भी हो रहे हैं। बेसिक क्वेश्चन बहुत सारे, जैसे आपके मात्रक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इवन एक क्वेश्चन आया था रेजिस्टेंस का, आई थिंक मात्रक क्या होता है, ओम होता है, ठीक है। रिलक्टेंस का मात्रक क्या होता है ये पूछा गया था। धारिता का मात्रक पूछा गया था, विशिष्ट ऊष्मा का मात्रक पूछा गया था, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस भी जो हैं पूछे जा रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं क्वेश्चन का लेवल क्या हो सकता है। बीस परसेंट क्वेश्चन हार्ड होते हैं नो डाउट, जो उनमें से कुछ क्रैक कर पाते हैं वही वहाँ पे फिर फाइनल सेलेक्ट भी होते हैं। बट आपका पेपर अच्छा जाए उसके लिए आपको टेक्निकल की तैयारी अच्छी करनी है as well as non technical. तो उम्मीद करते हैं वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। इन सब टॉपिक को आप सरसरी निगाह से एक बार कवर कर लीजिएगा, जिससे आप सभी का पेपर अच्छा हो, यही हमारी कामना है। सभी को बेस्ट ऑफ द लक, अच्छे से पेपर दीजिएगा बिना टेंशन के, तैयारी अच्छे से कर लीजिए, ज़रूर आप सक्सेस होंगे। Thank you very much. मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में। नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा एंड लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा वीडियो को। Thank you.